बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं स्लीव design बना के दिखाऊंगी आपको, इसकी cutting और stitching स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्लीव का नाप आप जितना रखना चाहते हो रख सकते हो। मैंने इसकी लेंथ रखी है अठारह इंच और सिंपल सी जैसे हम स्लीव की cutting करते हैं इसे उसी तरीके से की है। और ये पीस लिया है बुकरम का, मैंने सात इंच इसकी लेंथ रखी है और सवा इंच पे इसकी विड्थ रखी है, फोल्ड किया हुआ बकरम। तो सवा सवा इंच पे हम ये निशान लगा देंगे और यहाँ से ना ऊपर की साइड से हम सात इंच पे निशान बिठाएंगे और अब हम इसकी cutting कर लेंगे इस तरह से। अब हम इसे स्लीव के साथ प्रेस कर देंगे और जो इसका सेंटर वाला पीस है उसे भी हमने ज़ाया नहीं करना, अभी हमें ज़रूरत पड़ेगी इसकी। तो इसके लिए हम इस पर रखेंगे पेपर चाहिए खाली, आप न्यूज़पेपर भी ले सकते हो। और ये जो हमारा बकरम था उससे मैंने एक एक इंच बढ़ा के रखा है जो हमारा दबाव में जाएगा। और इस तरह की सीधी पट्टी चाहिए हमें, तो हम ढेर सारी पट्टियाँ इस तरह की बना लेंगे। ये सारी पट्टियाँ मैंने बना ली हैं। अब हमने इसका पेपर का सेंटर करना है और इसके सेंटर में एक सिलाई के साथ इसे लगाते जाना है। इसके बिल्कुल सेंटर में हमने सेट करते जाना है और सिलाई लगाते जाना है। अब ये सारी पट्टियाँ इसके सेंटर में सेट हो गई हैं। अब हमने इसे एक साइड पे पलटना है। तो पहले हम इस साइड से इस तरह से पलटते हुए इसे सिलाई लगा देंगे। सारी पट्टियों को इस तरह से पलटते हुए सिलाई लगानी है। अब दूसरी साइड से हम पट्टी को इस तरह से पलटेंगे। दूसरी साइड से भी हम इसे पलटते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। दोनों साइडों से मैंने इसे सिलाई लगा के लॉक कर दिया है। अब ये डोरी चाहिए हमें, तो डोरी को हम इसके सेंटर में पेपर पर सिलाई लगाएंगे।
या आप रेडीमेड भी डोरी यूज़ कर सकते हो इसमें। अब एक एक पट्टी के ऊपर हमने इस तरह से design बनाना है। डोरी को बल देते जाना है और सिलाई लगाते जाना है। अगर सिलाई के साथ आपसे अच्छे से सेट नहीं होती, आप बिगनर हो तो आप सुई की हेल्प से भी बना सकते हो। डोरी को इस तरह से बल देते जाएं और एक एक टांका लगाते जाएं। इस तरह से मोड़ना है और सिलाई लगाते जाना है इसके सेंटर सेंटर में। तो ये डोरी हमारी स्टिच हो गई है। ये आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत लुक दे रहा है। अब इसका जो एक्स्ट्रा कपड़ा होगा उसे हम cutting कर लेंगे एक एक इंच की दूरी पर। अब इसके कोने में इस तरह से कट लगाएंगे। अब हम इसे इस तरह से मोड़ेंगे और मोड़ते हुए एक पैर की सिलाई लगा देंगे। अब हमने जो design बना के रखा है उस design को हमने इसके सेंटर में इस तरह से सेट करना है। ऐसे करके आप चाहें तो पिन अप कर लें। मैं इसे एक साइड से पहले सिलाई लगा दूंगी। अब दूसरी साइड से स्टार्ट करूंगी। अब तीन इंच की ये मुझे सीधी पट्टी चाहिए। लेंथ हमारे जितने बाजू का असरा होगा उतनी रखेंगे पट्टी की, और विड्थ मैंने इसकी तीन इंच रखी है। उल्टी साइड से रखकर मैंने सिलाई लगा दी। अब मैं सीधी साइड पे पलट दूंगी। सीधी साइड पे पलटते हुए एक सिलाई और लगा दूंगी। ये आप फुल बाजू पर भी design बना सकते हो। उसके बाद ये मैं लेस स्टिच करूंगी इस पर।
अब ये जो हमने इसमें डोरियाँ बनाई हैं, डोरियों को हम इस तरह से लॉक करेंगे फ्लावर के साथ। इस तरह के फ्लावर और डोरियाँ मेरे चैनल पर मौजूद हैं, अगर किसी ने वो सीखनी है तो आप वो भी सीख सकते हैं। डोरी को अच्छे से यहाँ पे लॉक करते हुए नोट लगा देंगे। अब इसके पेपर को रिमूव कर देंगे। सबसे मुश्किल जो काम लगता है वो मुझे पेपर रिमूव करना लगता है। तो व्यूअर्स, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और कमेंट ज़रूर किया करें, वो आपकी तरफ से हमारे लिए इनाम होता है। अल्लाह हाफिज़।